तो छत्तीसगढ़ में जो है हॉस्टल अधीक्षक भर्ती 2023, जी हाँ, छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन के भर्ती जो है निकल कर आने वाला है। अगर हम पोस्ट की बात करें तो कुल टोटल जो पोस्ट होने वाला है हॉस्टल अधीक्षक के 400 पोस्ट। तो सभी स्टूडेंट का लगभग इस चीज़ को लेकर कमेंट है कि कंप्यूटर ज़रूरी है या फिर नहीं। आपके हॉस्टल अधीक्षक बनने के लिए कंप्यूटर्स यदि हमारे पास नहीं है तो क्या हम इसके लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे। बहुत से स्टूडेंट के मन में अलग अलग क्वेश्चंस है। काफ़ी स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि पचासी, नब्बे, सौ, एक सौ पाँच नंबर वाले स्टूडेंट का कैसे सिलेक्शन हो पाएगा। अगर हम इतना नंबर ला लेते हैं तो क्या हम जो है छत्तीसगढ़ में हॉस्टल अधीक्षक बन सकते हैं या फिर नहीं बन सकते। हॉस्टल अधीक्षक बनने के लिए योग्यता क्या होगा, आयु सीमा कितना होगा, चयन प्रक्रिया किस तरह से होगा, सैलरी कितना मिलेगा, सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न, कट ऑफ जो है कितना जाएगा, पूरा डिटेल्स इस वीडियो में आप सभी को मिलेगा। जो भी आप हॉस्टल अधीक्षक भर्ती परीक्षा से रिलेटेड जानकारी पाना चाहते हैं। आपको बताना चाहता हूँ कितने जो नंबर है पचासी, नब्बे, सौ, एक सौ पाँच नंबर, इतने नंबर में आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। आपको हॉस्टल अधीक्षक बनने पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स होगा। इतने नंबर में आप हॉस्टल अधीक्षक नहीं बन पाएंगे। 150 प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आपको बताना चाहता हूँ काफ़ी स्टूडेंट होंगे जिन्होंने एक बार भी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी नहीं किया, जिन्होंने बहुत बार ट्राई किया, उनको भी बताना चाहता हूँ। कटअप जो है हर साल का कटअप जो है अलग-अलग रहता है, हर एक साल का कटअप एक जैसे नहीं रहता। ऊपर से आपके एग्ज़ाम्स में जो है निगेटिव मार्किंग होता है, जिसके वजह से अगर आपका आंसर भी सही हो जाता है, जब मॉडल आंसर जारी होता है उस टाइम तो आपको लगता है कि मेरा इतना नंबर बन रहा है, जब लेकिन जब रिज़ल्ट जारी होता है उस टाइम पता चलता है कि आपका जो है कितना मार्क्स जो है आ रहा है। तो इसलिए आपको मेहनत जो है अच्छे से करना है, प्रिपरेशंस अच्छे से करना है, हार्ड वर्क जो है अच्छे से करना है। और हॉस्टल अधीक्षक भर्ती परीक्षा 2023 जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको बताना चाहता हूँ कंप्यूटर ज़रूरी है या फिर नहीं। जी हाँ, कंप्यूटर जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिना कंप्यूटर्स के आप जो है हॉस्टल अधीक्षक नहीं बन पाएंगे और इस वजह से भी मुश्किल हो जाएगा कि हॉस्टल अधीक्षक में कंप्यूटर से 50 प्रश्न 50 अंकों के पूछे जाते हैं, जिसमें 25 अंक आपको लाना अनिवार्य होता है। कंप्यूटर्स में 50 में से 25 अंक लाने वाले स्टूडेंट्स को ही हॉस्टल अधीक्षक बन पाएंगे, वही स्टूडेंट एलिजिबल हो पाएंगे, वही स्टूडेंट इसके लिए जो है पात्र होंगे जिनका 50 में 25 नंबर आएगा। जिनका 50 में अगर 25 नंबर नहीं आ रहा है उनको डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो कैसे भी करके आपको कंप्यूटर्स में 50 में 25 नंबर लाना है। इसके लिए आप जो है परीक्षा मंथन का बुक ले सकते हैं। जी हाँ, परीक्षा मंथन का बुक ले सकते हैं, जिससे कि कंप्यूटर्स के बारे में सभी जानकारी टू द पॉइंट मिल पाएगा। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप 50 में से कम से कम आपका जो है अराउंड 40 से 45 नंबर जो है डेफिनेटली आपका आ पाएगा, अगर आप अच्छे से स्टडी करते हैं तो, अगर आप अच्छे से प्रिपरेशंस करते हैं तो।
इसलिए मेहनत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हार्ड वर्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, प्रिपरेशंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशंस करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतनी ही ज़्यादा आपको कामयाबी मिल पाएगा। देखिए 150 प्रश्न जो एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। गणित के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होंगे जो गणित में वीक होंगे, गणित के क्वेश्चन ठीक से सॉल्व नहीं कर पाए हो, नहीं कर पाते होंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना कि हमें, हमसे जो है गणित के क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाता तो क्या हम हॉस्टल वार्डन बन सकते हैं या फिर नहीं बन सकते, हॉस्टल अधीक्षक बन पाएंगे या फिर नहीं बन पाएंगे, क्योंकि गणित हमारा वीक है। आपको बताना चाहता हूँ, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अगर गणित आपका वीक है, इसमें ऐसा कोई भी है ही नहीं कि गणित आपका वीक है तो आप जो है हॉस्टल अधीक्षक नहीं बन पाएंगे। डेफिनेटली आप बन पाएंगे। तो जो भी आपके अंदर कमजोरी है उसे अपनी कमजोरी ना बनाइए, उसे अपनी ताकत बनाइए। काफ़ी लोग होंगे जो तुमसे बोलेंगे तुम्हारा तो मैथ्स और रीजनिंग, जो रीजनिंग आपका सामान्य मानसिक हो गया था, तार्किक लॉजिक वाला वस्तुनिष्ठ गणित आता है जिसमें विषमताओं को पहचानना हो गया, आंकिक तार्किक, ये सभी चीज़ें आपके रीजनिंग में। तो काफ़ी लोग होंगे जो तुमसे बोलेंगे कि तुम, तुम्हें तो मैथ्स है ना ही तुम्हें रीजनिंग का क्वेश्चन सॉल्व करने आता है, तो तुम कहाँ से हॉस्टल वार्डन बन पाओगे, तुम, तुम्हें कभी कोई जॉब नहीं मिल पाएगा। ऐसे बहुत से लोग होंगे जो तुम्हें बोलेंगे, वो हर एक वक्त तुम्हें डिमोटिवेट करने में लगे रहते हैं, चाहे आपके दोस्त हो, चाहे आपके मित्र हो, चाहे कोई भी हो। कोई भी आपको आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकता। सिर्फ आपको अपने आप के लिए काम करना है, मेहनत करना है, खुद के ऊपर भरोसा करना है और आगे बढ़ना है। मैं जानता हूँ कि आप ऐसे हर एक स्टूडेंट आगे बढ़ना चाहते हैं और आपको ये लगता होगा कि दस लोग आएंगे मुझे बोलेंगे कि तू कर सकता है, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकता है, तू इंटेलिजेंट है। ऐसा कोई भी नहीं है जो आपको अप्रिशिएट करे, कोई भी नहीं है, सिर्फ आपके माँ बाप के अलावा। तो इसलिए आपको ही अपने लिए स्टैंड लेना है, खुद के लिए काम करना है, कोई साथ देने वाला नहीं है। सिर्फ खुद के ऊपर आपको भरोसा करना है, खुद के ऊपर आपको काम करना है। और जितना ज़्यादा आप खुद के ऊपर काम करोगे, खुद के लिए मेहनत करोगे, उतनी ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतनी ही ज़्यादा कामयाबी और उतनी ही ज़्यादा सक्सेस आपको मिल पाएगा। इसलिए मेहनत करते रहना, काम करते रहना, हार्डवर्क करते रहना, तैयारी करते रहना और सपने देखना। सपने देखना जितना आसान होता है ना, सच करना उतना ही मुश्किल। तो जितना ज़्यादा आप सपने देखोगे उतने ही ज़्यादा आप आगे बढ़ पाओगे, उतनी ही ज़्यादा सफलता और उतनी ही ज़्यादा कामयाबी आप जो है हासिल कर पाओगे। इसलिए मेहनत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज अगर आप मेहनत करोगे ना तो आने वाले टाइम में आपको वही चीज़ें जो है कामयाबी दिलाएगा, वही चीज़ें जो है सफलता दिलाएगा। तो किसी भी चीज़ में, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप वीक हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आप आगे नहीं बढ़ सकते, आप बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकते हो। आप अपने सपनों को पूरा कर सकते हो, आप अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकते हो। जो भी चीज़ आप बनना चाहते हैं अधिकारी बनना चाहते हो, हर एक कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर सकते हो, चाहे सी जी पी एस सी हो या यू पी एस सी। मैं तो एक ही चीज़ बोलता हूँ कि इस दुनिया में कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, सभी चीज़ें पॉसिबल है, बशर्ते कि आप उसके लिए उस लेवल की जो मेहनत करने के लिए तैयार हैं। जो कामयाबी अगर चपरासी बनो बनना चाहते हो तो उसके लिए उतना मेहनत करना पड़ेगा। अगर आई ए एस बनना है, डिप्टी कलेक्टर बनना है, डी एस पी बनना है तो उसके लिए उस लेवल की मेहनत करना पड़ेगा। तो सिर्फ सपने बस मत देखो, उठो जागो और तब तक चलते रहो जब तक कि आपको आपकी मंजिल, जब तक कि सफलता प्राप्त न हो जाए। इसलिए आपको काम करते रहना, मेहनत करते रहना और जितना ज़्यादा आप काम करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, उतनी ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतनी ही ज़्यादा सफलता और उतनी ही ज़्यादा कामयाबी आपको फिर मिल पाएगा। सो ज़िंदगी आपकी है, किसी और के नहीं है। इसलिए मेहनत अच्छे से करना, काम अच्छे से करना, हार्डवर्क अच्छे से करना। वही सपने आपके हैं तो उसके लिए काम तो है आपको ही करना पड़ेगा, मेहनत आपको ही करना पड़ेगा, ज़िंदगी में आगे आपको ही बढ़ना है। सो आई होप वीडियोस पसंद आया हो तो मेहनत ज़रूर करना। आई वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और ये चीज़ें बिल्कुल भी मत सोचना कि यार ये चीज़ें होगा या नहीं होगा, जो नहीं होगा उसके बारे में सोचना ही बंद कर दो, सिर्फ काम करो, वर्क वर्क एंड वर्क। यही जो वर्क है, यही जो काम है जो आपको आगे कामयाबी दिलाएगा। बस उस कामयाबी के लिए हमें मेहनत करना है, खुद के लिए काम करना है और आगे बढ़ना है। आपके सभी सपने ज़रूर पूरे होंगे, बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, आपका भी वक्त आएगा, आपका भी टाइम आएगा, बस थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और मेहनत कीजिए।